हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो पर। तो गाइज, क्या आपको पता है कि दुनिया में मोटापा एक ऐसी महामारी है जो 90% बीमारियों की एकमात्र जड़ है। तो इस मोटापे को लेकर दुनिया में दो तरह के लोग हैं। पहले तो वो लोग हैं जो अपने शरीर पर फैट जमा होते ही उसे कंट्रोल करने के बारे में सोचते हैं, वो मेडिटेशन करते हैं, योगा करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तरह तरह की डाइट लेते हैं, सप्लीमेंट्स का यूज करते हैं। और दूसरी तरह के वो लोग हैं जो अपने शरीर पर फैट होते हुए भी देखकर उसे अनदेखा कर देते हैं और कहते हैं कि ये मोटापा हमारे शरीर की पहचान है, हम खाते पीते घर के लगते हैं। और सबसे ज़्यादा यही वो लोग हैं जो मोटापे से परेशान होते हैं और तरह तरह की मेडिसिन का यूज करते हैं इस मोटापे को कम करने के लिए, सप्लीमेंट्स का यूज करते हैं। वो भी एंड में पहले तो ये अपने आप को बड़ा हेल्दी समझते हैं, उसके बाद जब बीमारियाँ इनको घेर लेती हैं तब ये एक्सरसाइज और योगा और तरह तरह की मेडिसिन और सप्लीमेंट्स की तरफ जाते हैं। तो आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो अपने बॉडी से फैट को कम करना चाहते हैं, बिल्कुल हेल्दी रहना चाहते हैं। तो गाइज, आखिर लोग जो ये सोचते हैं कि फैट कम करने के लिए हमें कम खाना पड़ेगा, लेकिन फैट कम करने के लिए आपको कम खाने की ज़रूरत नहीं है। आप डेली रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जितना खाते हो आप डेली उतना ही खाइए, लेकिन इस फूड को चेंज करके खाइए, क्योंकि फूड चेंजिंग करके ही आप अपने फैट को कम कर सकते हैं। और गाइज, काफ़ी लोग ये कहते हैं कि हम तो काफ़ी कम खाते हैं फिर भी हमारी बॉडी पर मोटापा क्यों है। इसके पीछे की वजह हमारी बॉडी पर फैट जमा होने का जो मेन कारण है वो मेटाबॉलिज्म का स्लो होना, क्योंकि अगर मेटाबॉलिज्म स्लो होगा इसके कारण हमारी बॉडी जो फूड से हमें कैलोरीज मिलती है उनको अच्छी तरह से बर्न नहीं कर पाती, जिसके कारण हमारे शरीर पर जो एक्स्ट्रा फैट है वो कैलोरीज के रूप में जमा होने लगता है। जो कैलोरीज है वो फैट के रूप में जमा होने लगती है, क्योंकि जो मेटाबॉलिज्म है हमारे शरीर में लगातार चलने वाला एक कैलोरीज बर्निंग प्रोसेस है जो हमारी फूड से मिलने वाली कैलोरीज को बर्न करता है। अगर ये कैलोरीज बर्न नहीं होगी तो हमें ऑब्वियसली बात है कि हमारे शरीर पर मोटापा आएगा ही। तो आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे फूड्स के बारे में बताएंगे, अगर आप इन्हें अपने डेली डाइट में शामिल करते हो तो आप अपने मेटाबॉलिक रेट को काफ़ी तेज़ कर सकते हो, अपना जो मेटाबॉलिज्म जो आपका स्लो है उसे तेज़ कर सकते हो, जिससे आपकी सारी कैलोरीज एनर्जी के रूप में कन्वर्ट हो जाएंगी। तो इसलिए वीडियो को जरूर लास्ट तक वॉच करें और बिल्कुल स्किप ना करें। और अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। So please do subscribe our channel. और ऐसी हेल्दी वीडियो देखने के लिए आप हमें Instagram और Facebook पर भी फॉलो करें, सेम अकाउंट है Fit Hai Guruji के नाम से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, उन फूड्स के बारे में जान लेते हैं। पाँच छः फूड है, उससे आप ईजिली अपना मेटाबॉलिक रेट काफ़ी हाई कर पाओगे, जिससे आप ईजिली अपना फैट बर्न कर पाओगे। अगर आप जिम करते हो तो आपके लिए काफ़ी ईजी हो जाएगा। तो आप चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जो सबसे पहली चीज़ है वो है ग्रीन टी। आपको अपनी डाइट में डेली ग्रीन टी का इस्तेमाल करना है। जैसे ही आप सुबह उठते हो आप एक कप ग्रीन टी इंटेक करें, क्योंकि ग्रीन टी में ऐसे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो आपके मेटाबॉलिक रेट को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस कर देते हैं, जो कि कैलोरीज है उनको बर्न करने के लिए। तो आप सुबह उठकर चाय की जगह इस ग्रीन टी का इस्तेमाल करें जो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगी। और जो दूसरी चीज़ है वो है लहसुन। लहसुन का आप डेली इस्तेमाल कीजिए, वो भी लंच के बाद। लंच के बाद आप दो कलियों लहसुन की खाइए, क्योंकि लंच के बाद जो भी फूड आपने इंटेक किए हैं वो आपकी बॉडी में जो मेटाबॉलिज्म है उसको बर्न करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं, क्योंकि लहसुन में ग्लूटाथियोन नाम का एक एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि हमारी बॉडी में जो भी फूड गया है उसे बर्न करने के लिए मेटाबॉलिज्म को हेल्प करता है। अब जो तीसरी चीज़ है वो है कॉफ़ी। अगर आप जिम करते हो तो जिम जाने से पहले एक कप ब्लैक कॉफ़ी का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि ब्लैक कॉफ़ी पीने से आपके शरीर में बॉडी भी, आपके शरीर में एनर्जी भी आएगी और जिससे आप जिम में अच्छा वर्कआउट कर पाओगे और आप अपने जो एक्स्ट्रा फैट है उसको अच्छे से रिलीज़ कर पाओगे, अच्छे से वर्कआउट कर पाओगे। तो कॉफ़ी भी सिचुएशन में काफ़ी हेल्पफुल हो जाती है। अब जो चौथी चीज़ है वो है एप्पल। एप्पल का इस्तेमाल करके भी आप अपने मेटाबॉलिज्म को काफ़ी फास्ट कर सकते हो और अपने फैट को रिड्यूस कर सकते हो, क्योंकि एप्पल में काफ़ी ज़्यादा फाइबर्स होते हैं जो आपकी बॉडी के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं आप, आपके फैट को रिड्यूस करने के लिए। अब जो पांचवी चीज़ है वो है बादाम। में बादाम में हेल्दी फैट्स होते हैं, प्रोटीन होते हैं और फैटी एसिड होते हैं जो आपकी बॉडी के लिए काफ़ी ज़रूरतमंद होते हैं। तो आप डेली बादाम का भी इंटेक कीजिए, भिगोकर बादाम खाइए, जो कि आपके फैट बर्निंग प्रोसेस को काफ़ी तेज़ कर देते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं, अगर आप इनको अपनी डेली डाइट में इस्तेमाल करते हो तो फैट बर्निंग का प्रोसेस काफ़ी तेज़ हो जाता है और आपका मेटाबॉलिक रेट काफ़ी फास्ट हो जाता है। क्योंकि जो आप कॉफ़ी इंटेक करोगे उससे 16% तक जो एक स्टडी में पाया गया है कि 16% तक आपका जो मेटाबॉलिक रेट है वो इंक्रीज हो जाता है। तो कॉफ़ी भी आपके लिए काफ़ी सहायक हो जाती है। तो ये कुछ फूड्स हैं। तो इसके साथ आपको कुछ बातें भी ध्यान में रखती है। सोने से दो घंटा पहले आपको भोजन कर लेना है, तभी फिर सोना है। कम से कम दो घंटे पहले भोजन करना है, उसके बाद ये भोजन डाइजेस्ट हो जाएगा। जिससे और रात को बिल्कुल हल्का भोजन खाएं और डेली एक्सरसाइज करें। तो ये मोटापा कम करने के लिए कुछ टिप्स हैं जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप मेडिसिन का इस्तेमाल करते हो उससे पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। किसी सप्लीमेंट्स का यूज करते हो, फैट कटर का इस्तेमाल करते हो तो उससे पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। अगर आप अपनी डाइट में आइसोलेट प्रोटीन का इस्तेमाल करते हो तो वो भी आपके लिए बेस्ट रहेगा। आपके फैट बर्निंग जो प्रोसेस है उसको तेज़ कर देगा, आपका मोटापा काफ़ी काफ़ी जल्दी जल्दी कम होता रहेगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं। डेली एक्सरसाइज कीजिए, एक्सरसाइज आपके फैट बर्निंग प्रोसेस को काफ़ी तेज़ कर देगी। उसके बाद आप एक्सरसाइज से पहले कॉफ़ी का इस्तेमाल कीजिए, क्रेटीन का इस्तेमाल कीजिए और एक्सरसाइज के बाद आप वाइट एग का इस्तेमाल कर सकते हो, उसके साथ ही आइसोलेट प्रोटीन का इस्तेमाल कर सकते हो। ये कुछ तरीके हैं जिससे आप अपने जो फैट बर्निंग है उससे काफ़ी जल्दी कर सकते हो, अपने मोटापे से बच सकते हो। योगा कीजिए, ये मेडिटेशन कीजिए, साथ ही एक्सरसाइज तो मैंने बताई है।
तो ये कुछ चीज़ें हैं, अगर आप इनको रेगुलर बेस पर फॉलो करते हो तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो उसे ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So please do subscribe our channel.